चलिए क्वेश्चन देखते हैं प्रैक्टिकल कुछ, ठीक है, देख लेते हैं कौन सा क्वेश्चंस करना चाहिए नहीं करना चाहिए। The company exercise redeem all preference share five percent premium पे, इन्वेस्टमेंट सोल्ड कर दिया। द ऑर्डिनरी शेयर बीस रुपए made at twenty four per share payable in full on application. The bearers only subscribe the full amount receive at the date the director minimum number made revenue reserve. ये वाला भी नहीं करेंगे क्योंकि हम मिनिमम आ गया है। Preference share ten percent premium, the condition the let down the section eighty. अभी एटी सेक्शन पुराना हो गया ये तो। Companies act record the above transaction इन the books. चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं फिर, ठीक है, इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं आपके बुक का। इससे पहले वाला क्वेश्चन क्यों नहीं किया सर? इससे पहले वाला इसलिए नहीं किया, उसमें कुछ एक टेक्निकल वर्ड आ गया था, जितना हमने सीखा है उस बेस पे क्वेश्चन है ये, ठीक है। पढ़ लेते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन कहता है सर, आ, हमारा एक P Q R head are ten thousand, P Q R जो हेड है उसके पास टेन थाउजेंड, ये नंबर है, रुपीस नहीं है, फिफ्टीन परसेंट प्रेफरेंस शेयर है। तो मैं नीचे वर्किंग नोट भी करते जाता हूँ। हमारे पास प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है, कितने परसेंट वाला सर? फिफ्टीन परसेंट वाला। और नंबर की बात करें तो कितने हैं नंबर में? दस हजार है, ठीक है। और जिसकी कीमत कितनी है sir? At the rate hundred rupees each है, ठीक है ना, एक की कीमत हंड्रेड है। रिडीमेबल एट टेन परसेंट प्रीमियम, और इसका हमें रिडम्पशन जो करना है टेन परसेंट प्रीमियम पे करना है। तो रिडीमेबल एट टेन परसेंट प्रीमियम, भाई साहब आपको मैं रिटर्न जो करूँगा प्लस दस परसेंट का प्रीमियम भी दूँगा, दैट इज आपको जो भी होगा निकाल लेंगे, ये तो हो गया। The balance general reserve account आप एंड सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट वर, यानी पहले से हमारे पास जनरल रिजर्व में भी कुछ पैसा है, दैट इज सात लाख रुपए कह रहा है हमारे पास, और सिक्योरिटी प्रीमियम में भी कुछ पैसा है, ऐसी बात नहीं, वो कितने हमारे पास दस हजार है। कहता है दस हजार respectively इन order to finance redemption. Finance redemption का मतलब जो आपको पैसे की जरूरत पड़ेगी रिडम्पशन का, the company sold some investment, company ने अपने इन्वेस्टमेंट भी बेच दिए, यानी पैसे देने हैं ना भाई उसके, तो पैसे का इंतजाम करना है, उसके लिए अपने इन्वेस्टमेंट इसने बेच दिए। तो कंपनी ने अपने इन्वेस्टमेंट बेचे, तो आप ध्यान से सोचेंगे तो सर इन्वेस्टमेंट जो बेचे वो कितने के बेचे सर? तीन, जिसकी कीमत थी, यानी डेढ़ लाख का नुकसान कर बैठे पैसे देने के चक्कर में, इन्वेस्टमेंट बेच दिए। ये बुक वैल्यू मतलब इतने की कीमत का था और बेचा इतने का। इशू करा इसने ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर एट पार। इसने क्या करा, पहला पॉइंट इसने इसको करने के लिए क्या करा, ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर इशू कर दिया। और सर नंबर के टर्म्स में कितने इशू किए इसने, बीस, दो लाख।
रुपीस है, हाँ दो लाख रुपीस करा है, ठीक है ना। एंड फिर से इशू करा पचास हजार ट्वेल्व परसेंट प्रेफरेंस शेयर, नंबर दूसरा इशू किया हमारा पचास हजार प्रेफरेंस शेयर किया इसने, ठीक है ना, ट्वेल्व परसेंट लगा लेंगे, ठीक है ना। और ये दस रुपए का एक था एट दस, और प्रीमियम भी था प्लस इसमें, ये सारी इशू की डिटेल है। प्रीमियम कितना था हमारा टेन परसेंट, ठीक है। The fifteen percent preference share were redeem at a ten percent premium, और जो ऊपर वाली प्रीमियम की बात कर रहा है वो दस परसेंट प्रीमियम पे करेगा, जो कि पहले ही बात था। As per the condition laid down section eighty, section eighty मेरे ख्याल चेंज हो गया, सेक्शन और कोई चेंज हो गया आपकी नई किताब में देखो क्या सेक्शन, सेक्शन 55, 80 ना पहले कंपनीज एक्ट में था तो इसे मैं काट देता हूँ, ठीक है। अब 55 कितना है आप में, नहीं 55 होगा, 52 तो प्रीमियम का है। अब हो सकता है कुछ एरर हो, बस सेक्शन 80 नहीं है, पहले था 80, ठीक है ना। The companies record the above transaction in the books of company, बस हमें रिकॉर्ड करना है। तो पूरा ओवरऑल क्वेश्चन समझ में आया आपको क्या है। हमने अब सबसे पहले हमें एक कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, दैट इज अरेंजमेंट कहते हैं हम जिसको। तो हम ये चेक कर ले भैया कितना पैसा चाहिए नहीं चाहिए, क्योंकि इसके अंदर मेन वर्किंग नोट है, तो और जनरल एंट्री तो इस साइड कर लेंगे। अगर मैं वर्किंग नोट पे जाऊं तो मैं यहीं कर देता हूं वर्किंग नोट, ओहो ये पूरा जाएगा ये तो, इसको थोड़ा सा स्मॉल कर देते हैं, ठीक है, ये विजुअल है। अब मैं वर्किंग नोट की साइड जाऊं तो हमें टोटल दस हज़ार इंटू सौ, यानी सर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल जो वापस करने हैं वो करने हैं दस हज़ार इंटू सौ यानी दस लाख। इसके ऊपर हमें सिक्योरिटी प्रीमियम भी देना है टेन परसेंट यानी एक लाख। टोटल रिफंड की बात कितनी चल रही है, अब ग्यारह लाख के दो टुकड़े कर देते हैं, एक तो हो गया दस लाख जो कि है शेयर कैपिटल और एक है एक लाख जो कि है सिक्योरिटी प्रीमियम, ये सिक्योरिटी प्रीमियम है ना। अब दस लाख रुपए के लिए उन्होंने सबसे पहले फ्रेश इशू लो, तो फ्रेश इशू दो करें, एक डिबेंचर भी किया है एक प्रेफरेंस शेयर भी किया है। तो हम फ्रेश इशू में सिर्फ और सिर्फ इक्विटी और प्रेफरेंस को कंसिडर करते हैं, डिबेंचर नहीं करते हैं, ठीक है ना। तो हम अगर इक्विटी की बात करें, प्रेफरेंस शेयर की करें तो पचास हजार इंटू में दस, यानी सर पांच लाख का तो प्रेफरेंस शेयर हो चुका है, आ गया। अब हमें क्या बनाना है, सीआरआर। तो सीआरआर कितने बनाने पड़ेंगे बताओ, पांच लाख का सीआरआर कितने बनाने पड़ेंगे आपको, पांच लाख का। ये देख लो, पहले यहां तक समझ में आ रहा है, इसको क्लियर कर देता हूं अच्छे से। सर इसमें से हमारे पास दस लाख के तो हमें शेयर्स का पैसा और एक लाख रुपए सिक्योरिटी प्रीमियम। अब दस लाख के लिए सबसे पहले चेक करो कोई फ्रेश इशू है क्या। हाँ सर फ्रेश इशू है सर, दो दो फ्रेश इशू है, डिबेंचर भी है प्रेफरेंस शेयर भी है, लेकिन हम डिबेंचर को कंसीडर करेंगे, प्रेफरेंस शेयर को कंसीडर नहीं करेंगे। तो डिबेंचर की अगर हम बात करें तो सर डिबेंचर कितना, डिबेंचर को नहीं करेंगे, सॉरी मैंने गलत बोल दिया शायद, डिबेंचर को कंसीडर नहीं करेंगे, प्रेफरेंस शेयर को करेंगे। तो प्रेफरेंस शेयर की बात करें तो सर फ्रेश इशू कराया आपने प्रेफरेंस शेयर बारह परसेंट वाला, दैट इज आपने पांच लाख रुपए का किया है।
और इस पे भी प्रीमियम है हालांकि, लेकिन हम प्रीमियम यहाँ इस्तेमाल नहीं कर सकते। बाकी के 5 लाख आपको कहाँ से करना पड़ेगा, जो जनरल रिजर्व है वो है, यानी जनरल रिजर्व से करना पड़ेगा। ये तो हो गया आपका इसका हिसाब किताब। अब सर सिक्योरिटी प्रीमियम का अरेंजमेंट करना है 1 लाख रुपए का। 1 लाख रुपए में से पहले से हमारे पास 10,000 रुपए का तो है, पहले से कितना है 10,000। देखो यहाँ कह रहा था ना सिक्योरिटी प्रीमियम में पहले से 10,000 है, 10,000 है। और सर फ्रेश जब इशू करूंगा तो वहां से हमें 50,000 मिल जाएंगे, यानी सर 60,000 का अरेंजमेंट हो चुका है सिक्योरिटी प्रीमियम का। अब हमें सिक्योरिटी प्रीमियम का और अरेंजमेंट करना है कितने, 40,000। अल्टीमेटली अब हमारे पास कोई ऑप्शन बचता नहीं है, तो हमारे पास जो सिक्योरिटी प्रीमियम होगा वो जनरल रिजर्व, यानी हम अगला जो 40,000 है वो जनरल रिजर्व से निकाल लेंगे, दैट इज 40,000 रुपीज। समझ में आई बात आपको? अब हम जनरल एंट्री करेंगे और कुछ एक टेक्निकल, अभी तक हमने बैलेंस शीट नहीं बनाया है क्योंकि इन क्वेश्चंस में आगे बैलेंस शीट बनाने को आएगा। Journal entry plus balance sheet बनाइए। अभी तक अगर मैं बेसिक एंट्री करूं, पहले सीआरआर की एंट्री कर लेते हैं सर। सीआरआर की क्या एंट्री करोगे, जनरल रिजर्व टू सीआरआर। क्या हमारे पास सीआरआर में इतने पैसे हैं? तो जवाब सर सीआरआर में 7 लाख है, तो 7 में से तो हमने 5 लाख यहां इस्तेमाल कर लिया, ठीक है। दूसरा फ्रेश इशू, अब दो दो फ्रेश इशू आएगा, एक डिबेंचर भी आएगा एक शेयर्स भी आएगा। तो पहले मैं शेयर्स कर देता हूं, बैंक टू 12% डायरेक्ट कर रहा हूं, वैसे तो होना चाहिए bank to preference share application और प्रेफरेंस शेयर एप्लीकेशन टू आपका प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, इक्विटी नहीं प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, मैं कर ही देता हूं नहीं तो फिर गड़बड़ कर दोगे। Bank to 12% preference share application और 50 और 5 टोटल 5.5 लाख। अब करेंगे 12% preference share application to 12% preference share capital and then to security premium, that is आपका ये आ गया 5.5 लाख, ये 5 लाख और ये 50,000। अब हम आ, अगली एंट्री में जाएंगे तो हम डिबेंचर भी इशू करना पड़ेगा हमें। अब तो डिबेंचर जो इशू किया है वो सिंपल है, वो प्रीमियम पे नहीं है। तो मैं इसकी एंट्री करूंगा बैंक टू कितने परसेंट डिबेंचर है, 12% है, 12% डिबेंचर। सर कितने रुपए होंगे ये, 2 लाख सिंपली अमाउंट ही दे रखा था। अब यहाँ पे मैंने डायरेक्ट, चलो ये भी डायरेक्ट नहीं करते, इसकी भी एंट्री कर देते, पहले डिबेंचर एप्लीकेशन कर देते हैं 2 लाख, ठीक है।
आ जाइए अगली entry, fifth, 12% debenture application to 12% only debenture लिखना है, टू ओनली 12% डिबेंचर। बीइंग क्या रहेगा सर? बीइंग सिंपल जैसा शेयर्स में लिखते थे उसके जगह क्या करना है, डिबेंचर। बाकी डिबेंचर वाले चैप्टर में तो पूरा ही करोगे आप, सबको डिलीट कर देते हैं, ठीक है। अब हम छठी एंट्री में क्या करेंगे बताओ? अभी रिडीम नहीं करना, अभी पहले तो जो इन्वेस्टमेंट बेच रहे थे उसकी भी एंट्री करनी पड़ेगी आपको। तो इन्वेस्टमेंट जब आपने बेचा तो आपके पास पैसा आया, बैंक में पैसा आया, कितने पैसे आए बैंक में? बैंक अकाउंट डेबिट, ये दैट इज 350। और इस पे नुकसान भी हुआ, तो नुकसान होगा तो आपको करना है statement profit and loss account debit, कितने का नुकसान? एक पचास को। और आपके पास से इन्वेस्टमेंट चला गया, इन्वेस्टमेंट चला गया, दैट इज कितने का? अब कोई स्टूडेंट ये सोच सकता है कि हमारे पास रिजर्व में कितना पैसा है, बताओ। था टोटल कितना रिजर्व में हमारे पास? सात। सात में से पांच लाख कहाँ चले गए? सीआरआर में। कहाँ चले गए? सीआरआर में। और ये भी आपका जनरल रिजर्व में ही जाएगा, ये जो सिक्योरिटी प्रीमियम है ये भी जनरल रिजर्व में चलेगा। तो हमारे पास दो लाख नहीं बचे। हाँ, इसको भी राइट ऑफ नहीं करना, लेकिन आपका ये जो लॉस है वो जनरल रिजर्व से ही जाएगा। तो अगर मैं आपसे एट दैट पॉइंट पूछूं कि भैया जनरल रिजर्व में कितना है, तो सिंपल सी कैलकुलेशन बनती है यहाँ पे, सर हमारे पास ना सात लाख रुपए था, सात लाख में से पांच लाख तो चले गया सर सीआरआर में, और बाकी के डेढ़ लाख नुकसान में भी चले गए। तो देखा जाए अब हमारे पास कितना बचा हुआ है, सिर्फ पचास हजार ही बचा हुआ है हमारे पास, किसमें? जनरल रिजर्व में। और नीड कितनी थी हमें? चालीस। ये सब कैलकुलेशन आपके दिमाग में चलना चाहिए। पता चले आपको नीड साठ का और आपके पास बचा ही पचास हजार, एंट्री करके आ गया आप। तो जब कभी ऐसा होता है कि हमारे पास बचा ही पचास है और जरूरत साठ, आ, ज्यादा का है, तो उसके लिए फिर हमें अलग से कुछ और पॉइंट पढ़ना पड़ता है। तो यानी हम ठीक ठाक चल रहे हैं, हमें कोई शॉर्टेज नहीं है। तो हम इसको फिर क्या करते हैं सर, ये हो गया हमारा ये सारी की सारी एंट्री। मैं यहाँ पे कुछ सिंपल सिंपल एंट्री कर देता हूँ, इसको थोड़ा सा मिनिमाइज करते हैं।
क्योंकि क्वेश्चन तो नहीं पढ़ना मुझे, अब जर्नल ही करना है, इनफ है इतना करने के लिए। अब मैं क्या करने वाला हूँ सर, अब मैं करने वाला हूँ दैट इज जनरल एंट्री का प्रेफरेंस शेयर होल्डर का ड्यू। कितने percent preference share? 15% preference share capital, security premium और टू प्रेफरेंस शेयर होल्डर, ठीक है। अगर यहाँ पे देखें तो कितने हैं ये, 10 लाख, ये 1 लाख और ये 11 लाख। ये समझ में आया। अब हमें इसका पेमेंट करना है sir. Sir preference share holder to bank, to bank 11 lakh. यहां तक समझ में आया। अब हमें सिक्योरिटी प्रीमियम को खत्म करना है। कौन से वाले सिक्योरिटी प्रीमियम? इसको। तो इस सिक्योरिटी प्रीमियम को खत्म करने के लिए एक तो हम सिक्योरिटी प्रीमियम करेंगे डेबिट। हमारे पास पहले से सिक्योरिटी प्रीमियम में कितना है, दोनों को मिला लो आप, 60,000 है। पहले से सिक्योरिटी प्रीमियम में कितने हैं, 60,000। अब थोड़े से जनरल रिजर्व भी ले लो भाई, 46,000। अब 2 कर दो सिक्योरिटी प्रीमियम, ये सिक्योरिटी प्रीमियम आर कर रहा हूँ, रिडम्पशन वाला है, दैट इज 1 लाख। अब कहीं जाके ये हमारा खत्म हुआ। एक हम मैंने कहा कि भैया ये पैसा ना जनरल रिजर्व से राइट ऑफ होगा, तो एक एंट्री और कर देना, दैट इज हमारा जनरल रिजर्व, वैसे जरूरत नहीं है लेकिन कर देना, स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस, ये एंट्री, यानी कितने रुपए सर, 1.5 लाख रुपए। ये एंट्री भी आप कर दो तो बेटर है। और ये स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस, ये लॉस है आपका, ठीक है ना। जब बैलेंस शीट बनाने को आएगा तो मुझे बताओ जनरल रिजर्व में कितने अमाउंट आएंगे बैलेंस शीट बनाने, तो सिर्फ और सिर्फ 10,000 दिखेगा जनरल रिजर्व में। और कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व में कितने दिखेंगे, सीआरआर में बैलेंस शीट पूरे 5 लाख दिखेंगे। 5 लाख बताएं, खर्चे थोड़ी ना इसको हमने। और सिक्योरिटी प्रीमियम में कितने दिखेंगे नए बैलेंस शीट में, कुछ भी नहीं दिखेगा क्योंकि सबका सब इस्तेमाल हो चुका है, ठीक है ना। तो अभी बैलेंस शीट तो बना नहीं रहे, पहले हम बेसिक बेसिक जर्नल कर रहे हैं, उसके बाद फिर हम बैलेंस शीट पे आएंगे। सर फिफ्थ वाली एंट्री समझा दो, फिफ्थ वाली एंट्री कौन सी है भाई? ये डिबेंचर इशू करने की एंट्री है, that is bank to 12% debenture application, debenture application to debenture, ये डिबेंचर एप्लीकेशन इशू करने की 6 के बाद 7 नंबर, 8 नंबर, 9 नंबर और ये 10 नंबर, 10 एंट्री हो गई इसकी। सर 5 लाख का 10% ऐड कर दो 50,000। बताइए यहां तक कोई डाउट, क्वेश्चन समझ में आ रहा है? ये आपके बुक का ही क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दैट इज, बताओ इसमें ऑनर्स वाले में क्या नंबर है ये 7 और प्रोग्राम में 8 है, तो 7 और 8 जो बुक के आगे पीछे होगा दोनों में कॉमन क्वेश्चन है ये।
फिफ्थ में अमाउंट नहीं लिखा, ओके फिफ्थ में अमाउंट लिखना भूल गया, ये लो दो लाख रुपए यहाँ भी आ जाएगा और ये वाला दो लाख यहाँ भी आ जाएगा, मतलब सेम अमाउंट है, ठीक है। अब एक बात बताना, अगर इसके ऊपर भी सिक्योरिटी प्रीमियम पे इशू करते हम, तो क्या ये वाला प्रीमियम हम इस्तेमाल कर सकते थे प्रीमियम को राइट ऑफ करने के लिए? तो जवाब है यस, जवाब है यस। यानी प्रीमियम कोई सा भी हो, वेदर शेयर्स का हो, वेदर प्रेफरेंस शेयर का हो, वेदर डिबेंचर का हो, उस सारी प्रीमियम को इस्तेमाल कर सकते हो प्रीमियम को राइट ऑफ करने के लिए, क्योंकि प्रीमियम का एक ही सेक्शन है, सेक्शन है 52, और 52 में जितने प्रीमियम आ जाएंगे सबको यूज कर सकते हो आप, ठीक है ना। तो ये वाला प्रीमियम क्वेश्चन थोड़ा सा इंटरेस्टिंग हो जाता अगर बोलता ये वाला प्रीमियम होता तो हो सकता है, लेकिन क्या ये डिबेंचर का अमाउंट हम सीआरआर को कंपैरिजन करने के लिए कर सकते हैं? जवाब नहीं। सीआरआर को कंपैरिजन करने के लिए दो ही तरीके के शेयर्स होंगे, या तो प्रेफरेंस शेयर या फिर इक्विटी शेयर, ठीक है।